दोस्तों, एक बार प्रेग्नेंट होने के बाद हमारे मन में यह सवाल ज़रूर आता है कि क्या अब हम रिलेशन बना सकते हैं या नहीं, और अगर रिलेशन बनाते हैं तो हमें यह डर लगा रहता है कि अब कोई परेशानी तो नहीं होगी। जी हाँ, प्रेगनेंसी को लेकर कई तरह के मिथ सामने आते हैं। कई लोगों को यह मानना है कि इस दौरान पार्टनर के साथ संबंध बनाने से बचना चाहिए। क्या वाकई में यह सच है? आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, माँ बनना एक खूबसूरत एहसास होता है, खासकर जब आप पहली बार माँ बनने वाली हैं। प्रेगनेंसी के दौरान कई तरह की नसीहतें भी दी जाती है, जैसे केसर का दूध पीने से और नारियल के पानी से बच्चा गोरा पैदा होगा। इसी के साथ यह भी कहा जाता है कि इस दौरान आपको संबंध बनाने से बचना चाहिए, क्योंकि इस दौरान संबंध बनाने से बच्चे को चोट लग सकती है। लेकिन क्या वाकई में ऐसा होता है? लोगों का मानना है कि प्रेगनेंसी के दौरान संबंध बनाना नामुमकिन है, लेकिन ऐसा नहीं है। पेनिट्रेशन वेजाइना में होता है और बच्चा यूट्रस में होता है। ऐसे में बच्चे तक पहुँचने का सवाल ही नहीं होता। हालाँकि अगर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन है और डॉक्टर ने संबंध बनाने से मना किया है तो आपको ऐसा करने से बचना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स ड्राइव में बदलाव कॉमन होते हैं। कई प्रेग्नेंट महिलाओं को लगता है कि थकान, जी मचलना, पेशाब करने में बढ़त जैसी चीज़ें सेक्स को कम आनंदमय बनाती है। पहले ट्राइमेस्टर के दौरान यह ज़्यादा होता है, हालाँकि तीसरे महीने के बाद यह कम हो, हो जाता है। ऐसे में महिलाओं को लगता है कि उनकी सेक्स की इच्छा फिर से बढ़ गई है। तीसरे ट्राइमेस्टर के दौरान इच्छा आमतौर पर फिर कम हो जाती है, क्योंकि गर्भाशय और भी बड़ा हो जाता है। कभी-कभी हम सोचते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स करने से मिसकरेज हो सकता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स करने से मिसकरेज नहीं होगा। रिपोर्ट्स की माने तो ज़्यादातर मिसकरेज इसलिए भी होते हैं क्योंकि भ्रूण सामान्य तरीके से ग्रो नहीं हो पाता है। तो फिर आप कहेंगे कि अब प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स से कब बचना चाहिए? एक्सपर्ट्स की माने तो जब तक आपकी योनि से खून आ रहा हो या एमनियोटिक फ्लूइड का रिसाव हो रहा हो, सर्विक्स का समय से पहले खुलने लगे या पहले प्रीमैच्योर डिलीवरी हुई हो या प्लेसेंटा यूट्रस सर्विक्स को कवर करने लगे, तो इन सभी परेशानियों के दौरान आपको सेक्स से बचना चाहिए और डॉक्टर की सलाह भी लेनी अवश्य ज़रूरी है। इन सभी बातों को ध्यान में रख कर ही आप प्रेगनेंसी में संबंध बना सकती हैं। इस तरह की और जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब करें। Thank you.